हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे wikoryl drop के बारे में, जो कि एक anti cold drop है, छोटे बच्चों में प्रयोग की जाती है और इस ड्रॉप के ढेर सारे फायदे हैं जो कि आगे बात करेंगे हम।
और हम बात करेंगे और किस किस प्रॉब्लम्स में यूज कर सकते हैं, क्या इसका प्राइस है, कैसे यूज करना है और क्या इसका साइड इफेक्ट है, इन सभी के बारे में बात करेंगे हम इस वीडियो में।
शुरू करने से पहले अगर चैनल पर आप नए हैं तो हमारे चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। ये wikoryl drop जो कि LMB company की है, जो कि इसके प्राइस की बात करें तो 83 रुपये है, जो कि 15 ml pack में अवेलेबल है। दोस्तों ये ड्रॉप आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पे बहुत ही आसानी से मिल जाएगा, तो आप वहां से परचेज कर सकते हैं। चलिए हम बात करते हैं इसके इंग्रेडिएंट्स के बारे में। तो यहाँ पे एक paracetamol, phenylephrine hydrochloride and chlorpheniramine maleate, और इधर देखते हैं paracetamol 125 mg, phenylephrine hydrochloride 2.5 mg, chlorpheniramine maleate 1 mg available है। दोस्तों इस ड्रॉप को छोटे बच्चों में प्रयोग की जाती है, ये एक anti cold drop है।
चलिए हम बात करते हैं और किन किन प्रॉब्लम्स में यूज कर सकते हैं इस ड्रॉप को। नंबर 1,
बच्चों को नजला हो, खांसी हो तो उसमें यूज करवा सकते हैं। नंबर 2, बार बार छींक आना तो उसमें भी यूज करवा सकते हैं। नंबर 3, नाक से पानी बहना। नंबर 4, कोल्ड वाली एलर्जी हो तो उसमें भी काफी अच्छा रिजल्ट है, तो उसमें भी यूज करवा सकते हैं। नंबर 5, नाक बंद हो बच्चों को तो उसमें भी यूज करवा सकते हैं। नंबर 6, सीने में जकड़न हो तो उसमें भी 100% रिजल्ट है।
नंबर 7, बुखार हो तो बुखार में भी दे सकते हैं, क्योंकि इसमें पैरासीटामोल डाला गया है।
ठीक है दोस्तों, इन सभी प्रॉब्लम्स में यूज की जाती है, चाहे बच्चों को नजला हो, खांसी हो, जुकाम हो तो उसमें बहुत ही फायदेमंद है। और दोस्तों जो भी हम दवा यूज करते हैं उसका साइड इफेक्ट हमें पता होना बहुत ही जरूरी है, जो कि आगे बात करेंगे हम इसके साइड इफेक्ट के बारे में, तो पूरी वीडियो जरूर देखें। चलिए हम बात करते हैं इसके डोज के बारे में, यूज कैसे करें। तो दोस्तों इस ड्रॉप को डॉक्टर बच्चे के एज, वेट और कंडीशन को देखकर यूज करवाते हैं। 3 से 6 महीने के बच्चों को 6 ड्रॉप, 6 से 1 साल के बच्चे को 10 ड्रॉप और 1 साल से ऊपर के बच्चों को 15 से 20 ड्रॉप दे सकते हैं, दिन में 2 से 3 बार। कैसे देने दोस्तों? 3 से 6 महीने बच्चों को 6 ड्रॉप दे सकते हैं, मतलब 6 बूंद, और 6 से 1 साल के बच्चों को 10 ड्रॉप और 1 साल से अधिक को 15 से 20 ड्रॉप दे सकते हैं, दिन में 2 से 3 बार। और यूज करने से पहले डॉक्टर से कंसल्ट जरूर कर लें इस ड्रॉप के बारे में।
और दोस्तों विकोरिल में और भी कई फॉर्म अवेलेबल है, जैसे कि विकोरिल AF drop और wikoryl drop. अगर बच्चों को नजला, खांसी, जुकाम हो तो विकोरिल AF drop use करवा सकते हैं, बट बच्चे को नजला खांसी के साथ साथ अगर बुखार भी हो तो wikoryl drop use करवा सकते हैं, जो कि wikoryl drop में पैरासीटामोल डाला गया जो कि बुखार में काम आती है। ठीक है दोस्तों, कैसे यूज करवाना है? अगर बच्चों को नजला हो, खांसी हो, जुकाम हो तो विकोरिल AF drop use करवाएं, और अगर नजला खांसी के साथ साथ बुखार हो तो wikoryl drop use करवाएं। चलिए हम बात करते हैं इसके साइड इफेक्ट के बारे में। तो इसके कोई बड़ा साइड इफेक्ट नहीं देखा गया है। अगर बाय दफा यूज करवा वक्त इनमें से कुछ भी दिखे, जैसे कि सुस्ती, नींद आना, तो बिल्कुल भी घबराए नहीं, इसका यूज करना बंद कर दें और डॉक्टर से कंसल्ट करें। ठीक है दोस्तों, ये था वीडियो, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।
वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों अगर आपको किसी भी दवाई से संबंधित जानकारी चाहिए तो हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। ठीक है दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।